आज इस इस वीडियो के अंदर में हम तीन चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। एक है Muthoot माइक्रो फाइनेंस नाम का एक आईपीओ आया हुआ है उसके बारे में, दूसरा एक अपने भाई की क्वेरी है, एंड थर्ड IREDA के बारे में हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे। अब जो Muthoot माइक्रो फाइनेंस जो आईपीओ आया हुआ है, ये आईपीओ जो है अठारह दिसंबर से बीस दिसंबर के बीच में खुला हुआ रहेगा और जो प्राइस रखा है कंपनी ने वो टू हंड्रेड नाइन्टी वन का रखा है। तो इस आईपीओ के अंदर में आपको लगभग लगभग चौदह हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये की जरूरत पड़ने वाली है। इस आईपीओ के अंदर में कंपनी जो उठाना चाह रही है वो नाइन हंड्रेड सिक्सटी करोड़ रुपये जो है, जिसमें सेवन सिक्सटी तो कंपनी के पास में जाएंगे, जो कंपनी के काम में आने वाले हैं। Two hundred crore worth of share जो है कंपनी के मालिक लोग हैं वो आज के दिन इसमें से बेच रहे हैं। अभी Muthoot नाम ऑलरेडी हमने सबने सुना हुआ है कि Muthoot फाइनेंस मतलब वो कंपनी जो कि गोल्ड लोन के अगेंस्ट में, मतलब गोल्ड लोन देती है, मतलब गोल्ड के अगेंस्ट में लोन देती है। अब ये कंपनी उससे किस तरीके से अलग है इसकी पहले से हम देख लेते हैं, ताकि हमको ये समझ में आ जाए कि ये कंपनी थोड़ी सी अलग है, ज़्यादा अलग भी नहीं है, उसी ग्रुप की कंपनी है। बस ये है कि माइक्रो फाइनेंस हो गया, एक गोल्ड लेने के लोन को मतलब देने का लोन काम करती है, दूसरा हेल्थ के अगेंस्ट, मतलब किसी की हेल्थ में प्रॉब्लम है तो उसके रिगार्डिंग कोई लोन वोन चाहिए पैसे खर्च करने के लिए, उस टाइप का लोन देने का भी ये कंपनी है इनकी Muthoot वालों की। तो इस टाइप की इनकी कंपनी है। तो ये जो पर्टिकुलर कंपनी है ये माइक्रो फाइनेंसिंग है, मतलब छोटे जो इंडिविजुअल्स होते हैं, मतलब जो छोटे मोटे कारीगर होते हैं या फिर कोई छोटा मोटा धंधा चालू करना चाहते हैं, एसएमई कंपनीज हो गई, उनको छोटे मोटे लोन्स की ज़रूरत पड़ती रहती है, तो उन कंपनियों को, उन इंडिविजुअल्स को लोन देने का काम ये कंपनी करती है, जो कि बहुत ही माइक्रो लेवल पर काम करती है। जैसे किसी को दस हज़ार का लोन चाहिए, पाँच हज़ार का लोन चाहिए, पंद्रह हज़ार का लोन चाहिए, पचास हज़ार तक का लोन चाहिए, या फिर थोड़ा बहुत उससे भी ऊपर ज़्यादा ये कंपनी अपने हिसाब से डिसाइड करती रहती है। सो ये माइक्रो फाइनेंस में काम करती है। माइक्रो मतलब बहुत ही छोटे छोटे लोन्स, किसी को मोबाइल खरीदना है, लाइट लगवानी है घर में, मतलब इंडिया के अंदर में हर टाइप के इंडिविजुअल्स हैं, तो उनको लोन देने का ही काम करती है, राइट। आज के दिन इनके जो सत्ताईस लाख के आसपास में कस्टमर्स हैं इनके, इस कंपनी के, इस पर्टिकुलरली कंपनी के। अब हम इसके अंदर पैसे लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं, या फिर ज़्यादा हाई वैल्यू के ऊपर में लेके आई है, उसके बारे में थोड़ा सा पता करने की कोशिश करते हैं। तो अगर इसकी बात करते हैं तो कंपनी के पहले फाइनेंशियल्स को देख लेते हैं। तो कंपनी के फाइनेंशियल्स जो एसेट्स हैं तो वो काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ते जा रहे हैं। जैसे पिछले दो साल के अंदर में डबल हो गए हैं एसेट्स, सो काफ़ी अच्छा ग्रोथ है यहाँ पर। रेवेन्यूज़ को अगर हम यहाँ पे चेक करते हैं तो रेवेन्यूज़ भी अच्छे खासे तरीके से बढ़ रहे हैं कंपनी के। अब इसी के साथ में कंपनी के आफ्टर टैक्स जो है वो भी अच्छे खासे तरीके से बढ़ रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हैं कि इस साल जो है एक सौ तिरसठ करोड़ रुपीस कंपनी ने नेट प्रॉफिट्स कमाए हैं, जो कि अगर रेवेन्यूज़ की बात की जाए तो ये चौदह सौ छियालीस करोड़ ही है। तो इसके अगर देखा जाए तो ये लगभग लगभग आता है इलेवन परसेंट का नेट प्रॉफिट कंपनी ने निकाला है यहाँ पर, जो कि काफ़ी अच्छा है। इलेवन परसेंट नहीं, सॉरी, लगभग ट्वेल्व परसेंट के आसपास मान के चल लो। सो अब नेटवर्थ जो कंपनी की आज के दिन है वो है सोलह सौ पच्चीस करोड़ के आसपास, मतलब इतना पैसा कंपनी का खुद का आज के दिन लगा हुआ है इस कंपनी के अंदर में। आज के हिसाब से जो कंपनी ने वैल्यू लगाई है वो है पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी ने खुद की वैल्यू लगाई है, जिसके अगेंस्ट में कंपनी जो है एक सौ तिरसठ करोड़ रुपीस ही सालाना कमा पा रही है। जो कि अगर हम लोग इस हिसाब से देखते हैं तो लगभग जितनी वैल्यू लगाई है उसके हिसाब से सवा तीन परसेंट ही कंपनी कमा रही है, जो कि मार्केट में काफ़ी सारी जो कंपनियां हैं जिस वैल्यू के ऊपर मैं आज मैं बैठी हुई हूँ उनसे बेटर कमा रही है, क्योंकि आज के दिन मार्केट भाग रहा है, मतलब उड़ रहा है, ठीक है। काफ़ी सारी कंपनीज के अगर शेयर्स को देखते हैं तो वो तो उड़ रहे हैं बस, पता नहीं क्यों ही उड़ रहे हैं, बस उड़ रहे हैं। इसी टाइप के फाइनेंस कंपनी जो भी है, कुछ कुछ फाइनेंस कंपनी, सभी का तो नाम नहीं लूँगा, वो उड़ रही हैं। और इसी टाइप से इस कंपनी की वैल्यू भी उन उड़ती हुई कंपनियों के हिसाब से देखा जाए तो ठीक है, बाकी ख़राब है, अच्छी नहीं है ये वैल्यू, ख़राब है। सेकंड, कंपनी की ग्रोथ अच्छी है तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि ये ये वैल्यू है, ये अच्छी वैल्यू निकल के सामने आए। किस तरीके से कि आज के दिन हमको लग रहा है कि ये तीन का जो जो पी रेशियो है वो मतलब लगभग लगभग कितने का है, ये थर्टी के आसपास का पी रेशियो है। सो थर्टी का पी रेशियो आज के हिसाब से हमें ख़राब लग रहा है, बट अगर कमाई अच्छी करती है, मान लीजिए अगले साल अगर इसकी कमाई जो बढ़ के हो जाती है three hundred crore rupees, so three hundred crore के हिसाब से अगर निकाला जाए पी रेशियो अगेन, सो वहाँ पर अगेन जो पी रेशियो आएगा वो ऑटोमेटिक जो है शिफ्ट हो जाएगा ट्वेंटी के आसपास या ट्वेंटी से भी नीचे। तो अगेन कंपनी के अंदर में वैल्यू जो होगी इंक्रीज हो जाएगी। तो उस जो आने वाली जो वैल्यू है उसको stock market आज ही मतलब इंक्लूड कर लेना चाहता है अपने अंदर में। इसीलिए stock market के अंदर में हम देखते हैं कि कभी कई बार कंपनियों की पी रेशियो जो होता है वो बहुत ही बेकार होता है, फिर भी मार्केट जो है उस स्टॉक को ऊपर ले जाता जाता है, क्योंकि मार्केट क्या होती है, उम्मीद होती है कि कल को इसका जो पी रेशियो है वो और ऊपर की मतलब नीचे की तरफ में शिफ्ट होगा तो वैल्यू ऊपर की तरफ में ऑटोमेटिक शिफ्ट होगी। तो क्यों ना कल जो वैल्यू मिलने वाली है आज ही उसको अपने अंदर में समा लिया जाए। जैसे आप लोग बजाज फाइनेंस में देखते हैं वो नॉर्मली यूजुअली दो तीन के पी पे चलता है और आज पिछले दस साल से दो तीन के पी पे चल रहा है और कमाई कंपनी अच्छी करे जा रही है, करे जा रही है, राइट। तो मार्केट क्या है, फ्यूचर प्रेडिक्शन, फ्यूचर उम्मीद के बेसिस पर चलता है। अब इसी के साथ में हम लोग थोड़ा सा पी पी वी रेशियो को कंपेयर करके देख लेते हैं ताकि हमको थोड़ा सा आज के हिसाब से कितना ऊपर की उम्मीद हम कर सकते हैं, कहाँ तक जाने की उम्मीद कर सकते हैं मार्केट ने जिस हिसाब से दूसरी कंपनियों को वैल्यू दे रखी है उस हिसाब से। का जो पोस्ट आईपीओ जो पी रहने वाला है वो 25 के आसपास में रह जाने वाला है। सो 25 का पी रेशियो, सो इसी के जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनके साथ में कंपेयर करके देखते हैं तो यहाँ पर जो पी है वो 22 का, जो कि अपनी जो आईपीओ कंपनी लेके आई है वो उसका बेकार है, इक्विटास के साथ में बेकार है, उस जीवन के साथ में बेकार है, फ्यूजन के साथ में बेकार है, मतलब सभी से बेकार है पी रेशियो जो कि कंपनी आईपीओ लेके आई है। अब इस कंपनी के पास में जो एक चीज़ है वो है Muthoot फाइनेंस का पहले से जो नाम है, जो ब्रांड वैल्यू है वो इस कंपनी के पास में, उस ब्रांड वैल्यू की वजह से इसने अपनी कंपनी की वैल्यू ज़्यादा लगाई और इसको पता है कि इस वैल्यू का, इस ब्रांड वैल्यू का इसको फ़ायदा मिलेगा और ऑफकोर्स मुझे भी लगता है कि मिलेगा। दूसरा, अगर हम लोग इस पीबी रेशियो की अगर बात करते हैं तो आज के दिन 1600 करोड़ की वैल्यू है, मतलब नेटवर्थ है, और उसी के साथ में ये जो है 5000 करोड़ का है, सोलह अड़तालीस, सो लगभग लगभग थ्री का पीबी रेशियो अपने को यहाँ पे देखने को मिलता है। सो यहीं पर अगर दूसरों के साथ में कंपेयर करके देखते हैं तो इसका पाँच के आसपास का है, इसका भी ढाई के आसपास का है, इसका पौने तीन, ढाई, पौने ढाई, सो लगभग ढाई का आसपास में आ रहा है। सो बेसिकली देखा जाए तो पीबी रेशियो में भी महंगा है। सो पी रेशियो में भी महंगा है, मतलब कमाई भी इतनी अच्छी नहीं कर रहा है मार्केट में जो कॉम्पिटिशन में जो कंपनियां बैठी हैं उनके मुकाबले, और वैल्यू भी ज़्यादा लगाई है मार्केट में जो कंपनीज वैल्यू बैठी है उनके मुकाबले। ये तो होगी प्री आईपीओ के बेसिस पे बात। पोस्ट आईपीओ की अगर देखा जाए तो कंपनी क्या है, पैसे उठा लेगी, उठा लेगी तो कंपनी की जो नेटवर्थ है वो बढ़ जाएगी। सो वो यहाँ पे 1600 करोड़ से के अंदर में ऐड कर देंगे हम कितने रुपए, 760 करोड़ रुपए। सो लगभग 700 करोड़ रुपए अगर इसमें हम लोग ऐड कर देते हैं तो ये हो जाती है लगभग तेईस सौ करोड़ रुपए। सो तेईस सौ करोड़ के हिसाब से अगर देखा जाए अब तो ये 2.2 के आसपास में आता है, जो कि अब जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे अच्छा हो जाता है ऑटोमेटिकली। सो यहाँ पर अगर देखा जाए तो कंपनी की वैल्यू जो है आफ्टर आईपीओ ठीक है, वैल्यू अच्छी रह जाने वाली, बट कमाई अगेन जो कॉम्पिटिशन में कंपनीज हैं उनसे बेटर नहीं कर पा रही है और आज के दिन वैल्यू ज़्यादा लगाई गई है। सो बेसिक बात इतनी सी है। अब यहाँ पे इससे अगर इस कंपैरिजन के बेसिस पे अगर देखा जाए तो हमें इससे ज़्यादा उम्मीद दिख नहीं रही कि ज़्यादा छलांग ये देखने को मिलेगा इसके अंदर में। इसी के साथ में हम लोग अगर इसकी देखते हैं कि GMP किस हिसाब से चल रहा है, तो GMP पहले शुरुआत में जब आया था तो इसका GMP काफ़ी ऊपर था, बट अभी कह सकते सकते थर्टी परसेंट पर आ गया है, क्योंकि अगेन अच्छा है और आज के दिन stock market में काफ़ी अच्छा खासा बुल रन आया हुआ है, तो उसका चीज़ का मुझे लग रहा है इसको फ़ायदा मिलेगा। तो लगभग लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास में ऊपर इससे खुलने की उम्मीदें हैं। बट अभी के हिसाब से, आज के हिसाब से बहुत ही लॉन्ग टर्म के हिसाब से हम इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। बाकी लिस्टिंग गेंस के लिए ट्वेंटी परसेंट के आसपास के लिस्टिंग तक के गेंस के लिए हम लोग इसमें डेफिनेटली अप्लाई भी कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे आज के दिन इसमें वैल्यू इतनी कुछ खास नज़र आ नहीं रही है। हाँ, फ्यूचर में जैसे ही आती है तो हम लोग डेफिनेटली इसके ऊपर अगेन वीडियो बनाएंगे। जैसे कि हमको Muthoot फाइनेंस के अंदर वैल्यू नज़र आई थी तो हमने इसके ऊपर उसके ऊपर वीडियो बनाया था किसी वक्त, जब वो बारह सौ तेरह सौ के आसपास में चल रहा था, और उससे भी पहले भी एक बार वैल्यू नज़र आई थी तो भी हमने उस पर वीडियो बनाया था, जब वो शायद मेरे हिसाब से आठ सौ नौ सौ के आसपास में चल रहा था, आज वो पंद्रह सौ पे चल रहा है। तो ठीक है, और Muthoot फाइनेंस में तो अभी भी हमको लग रहा है कि जिस हिसाब से मार्केट में मूव आ रहा है, उसका जिस हिसाब से पैटर्न बन रहा है, टेक्निकल पैटर्न बन रहा है, उस हिसाब से आने वाले टाइम में अभी और ऊपर जा सकता है Muthoot फाइनेंस। तो सो Muthoot फाइनेंस में हमको कोई दिक्कत नज़र नहीं आ रही है कहीं पर भी। ये अगर हम लोग इसके चार्ट को अगर यहाँ पे देखते हैं तो डेफिनेटली ये देखिए पिछले एक साल का तीन साल का चार्ट है यहाँ पर अपने सामने। सो ये वन ईयर का चार्ट है। तो यहाँ तक इस, इस लेवल के ऊपर हमने एक वीडियो बनाया था जब ये साढ़े तेरह सौ के आसपास में था। उसके बाद में अगेन इसने वापस ऊपर जाके एक पैटर्न, फ्लैग एंड पैटर्न फिर बनाया, फिर ऊपर जा रहा है। तो इससे उम्मीद है कि ये सत्रह सौ के आसपास तक जाएगा। इससे ऐसी उम्मीद है Muthoot फाइनेंस से। और Muthoot फिनकॉर्प जो कंपनी है आईपीओ लेके आई है, इससे उम्मीद है कि ये कंपनी आईपीओ में अच्छा कर सकती है, लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास उससे ऊपर खुल सकती है आने वाले टाइम में। बाकी आप आईपीओ स्ट्रेटेजी का भी यूज़ कर सकते हैं और डेफिनेटली आप हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं वीडियो के। इसके अलावा अगर हम Muthoot फिनकॉर्प की जो आईपीओ लेके इस कंपनी के एनपीएस की बात करते हैं तो यहाँ पर इनका जो नेट एनपीए है वो sixty point six zero percent है, जो कि काफ़ी कम है, काफ़ी कम और काफ़ी अच्छी बात है ये कंपनीज़ के लिए। बट इनका जो ग्रोस एनपीए है वो थ्री परसेंट के आसपास में है, जो कि बहुत बुरी बात है। ग्रोस एनपीए और नेट एनपीए के अंदर में फ़र्क इतना ही होता है कि ग्रोस एनपीए मतलब पूरा एनपीए कितना है कंपनी का, और कंपनी ने एक अलग से फंड अलग से रखा होता है कि अगर किसी कम अगर कोई लोन वोन डिफ़ॉल्ट हो जाता है, किसी भी जितने भी लोन्स डिफ़ॉल्ट में हो चले जाते हैं, तो उनके लिए कंपनी अलग से पैसा रखती है अपने अकाउंट में कि अगर डिफ़ॉल्ट होता है तो ये फंड इमरजेंसी फंड काम में आएगा। तो उस पूरे डिफ़ॉल्ट में से इमरजेंसी फंड को माइनस कर देते हैं, तो जितना एनपीए बचता है उसको हम बोलते हैं net NPA. So ultimately gross NPA ही मेन एनपीए होता है।
नेट एनपीए तो फिर जो असाइड पैसा रखा होता है इमरजेंसी की उस उसको काउंटर करने के लिए ताकि धक्का ना लगे कंपनी को, तो फिर नेट एनपीए निकल के आता है। सो मैं तो basically net and gross NPA को ही एनपीए मान लेता हूँ, मानता हूँ। तो उस हिसाब से देखा जाए तो बाकी कंपनियों के मुकाबले ग्रोस एनपीए को कंपेयर किया जाए तो ठीक है, इसका फिर भी बेटर है। और नेट एनपीए को देखा जाए तो पॉइंट सिक्सटी अगेन बेटर है। सो यहाँ पर भी अपने को एनपीए वाइज भी कोई दिक्कत यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है इस कंपनी के अंदर में। इसी के साथ में अगर कंपनी की हम लोग लोन बुक जिस हिसाब से बढ़ रही है वो बहुत ही बहुत ही कमेंडेबल यहाँ पर चीज़ है। अगर आप यहाँ पे देखते हैं कि 2001 साल के अंदर में यहाँ पर इनका जो लोन बुक है वो लगभग लगभग 50% से भी ज़्यादा में बढ़ी है। और अगर इसी तरीके से ये रेट इसी रेट से आगे बढ़ते हैं तो एक बहुत बड़ा इनके पास में मार्केट शेयर होगा। क्योंकि अगर आज के दिन अगर देखा जाए तो बजाज फाइनेंस इस मार्केट की सबसे बड़ी दिग्गज है, जो कि बोलती है कि अब हमारे पास में सिर्फ दो परसेंट है मार्केट का, सिर्फ दो परसेंट। और ये जिस कंपनी जिस मार्केट शेयर को कैप्चर करना चाहती है वो स्मॉल क्या वो विलेज लेवल के ऊपर में कैप्चर करना चाहती है। तो विलेज लेवल अभी तक बहुत ही बड़ा अनटैप्ड मार्केट है। अगर उसको मार्केट कोई जितना कैप्चर कर सकती है उतना अगर कर लेती है तो इसके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी वहाँ पर है इस कंपनी के लिए। और आज के दिन बहुत सारी कंपनियाँ जो हैं विलेज लेवल के ऊपर में शिफ्ट होती जा रही हैं, उस मार्केट को कैप्चर करने की कोशिश कर रही हैं। सो I guess इसको उस चीज़ का फ़ायदा मिलेगा और इसके लिए बहुत बड़ा मार्केट है वहाँ पर। सो फ्यूचर इस कंपनी का काफ़ी ब्राइट नज़र आ रहा है। बहुत ही अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं डेफिनेटली आप लोग रह सकते हैं। बाकी आज के दिन हिसाब से इसने इसकी जितनी वैल्यू होनी चाहिए उस हिसाब से इसने वैल्यू ज़्यादा लगाई है, बट बुल रन का इसको फ़ायदा मिलेगा आईपीओ के अंदर में, I think. That's all from our side. And अगर अब हम लोग थोड़ा सा अगर क्वेरीज की बात करें तो पहली जो क्वेरी आई थी हमारे एक भाई की तरफ से आई थी जो कि राइट इश्यूज के बारे में थी। सो राइट इशू के बारे में क्या क्वेरी थी, जो क्वेश्चन था वो था राइट इशू में मिले शेयर्स को क्या हम सेल कर सकते हैं और सेल कर दें तो क्या हमें कंपनी को राइट इशू के पैसे देने पड़ेंगे या नहीं। सो, पहली चीज़ तो ये कि राइट इश्यूज के बारे में हमने ऑलरेडी दो वीडियोस बना दिए हैं। एक, एक के अंदर में कि राइट इश्यूज को किस तरीके से हम लोग बाय सेल करें जिससे हम प्रॉफिट कमा सकते हैं, दूसरा कि राइट इश्यूज होते क्या हैं और किस तरीके से वो काम करते हैं मार्केट में और किस तरीके से उनमें बाइंग सेलिंग करी, करी जाती है। सो बेसिकली हमने दो वीडियोस बनाए थे, दोनों ही एजुकेशन बेस्ड वीडियोस थे और ये पूरे के पूरे जो आपकी जो क्वेरी है ये उन वीडियोस में सॉल्व हो जाती है। फिर, फिर भी मैं आपको बताता हूँ कि राइट इश्यूज जो होते हैं वो एक्स्ट्रा शेयर्स हमको मिलते हैं जब कोई कंपनी जारी करती है राइट इशू, तो वो आर ई के नाम से अपने अकाउंट में दिखते हैं। आप और अगर उनको सेल कर देते हैं तो आपको फिर पेमेंट करने की जरूरत नहीं होती है, आप उनको सेल कर सकते हैं, बट उनका एक फिक्स टाइम पीरियड होता है, उस टाइम पीरियड के बीच में ही आप उनको सेल कर सकते हैं आर ई शेयर्स को। अगर आप उनको सेल नहीं करते हैं तो फिर आपको कंपनी को पेमेंट करना पड़ेगा और वो जो आर ई वाले जो शेयर्स होते हैं वो फुल फ्लेज्ड नॉर्मल शेयर्स बन के आपके अकाउंट में क्रेडिट, क्रेडिट कर दी जाते हैं कंपनी के द्वारा। अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं तो वो जो आर ई वाले जो एक्स्ट्रा शेयर्स आपको मिलते हैं तो वो लैप्स हो जाते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं, वो खारिज हो जाते हैं, वो आपके अकाउंट से गायब हो जाते हैं। तो अगर आप उनको बेच दें या तो उस टाइम पीरियड के बीच में तो बेटर है, अगर नहीं बेचते हैं तो फिर पेमेंट करिए और उनको नॉर्मल शेयर्स में कन्वर्ट करवा लीजिए।
राइट। ये आपका राइट इशू का पूरा खेल है। बाकी आप उनको वीडियोस को देख लीजिए ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए राइट इश्यूज का खेल। अब IREDA का एक जो मेन सवाल था कि IREDA इतना क्यों भाग रहा है, तो इसके पीछे एक जो मुझे पर्सनली नजर आता है एक रीज़न, वो ये है कि दो चार दिन पहले एक न्यूज़ आई थी, उसमें अडानी ने बोला था कि Adani will invest one hundred billion dollar something, जो कि होते हैं साढ़े आठ लाख करोड़ रुपए के आसपास में, जो कि ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन के अंदर में, मतलब अपने पूरे बिजनेस को नेट जीरो, मतलब कि कार्बन एमिशन जीरो करना चाहता है अपने बिजनेस से रिलेटेड। सो अगर ऐसा अडानी करता है तो उसको क्या करना पड़ेगा, पूरे के पूरे बिजनेस के अंदर में रिन्यूएबल रिसोर्सेज वाली जो सर्विस है वो चालू करनी पड़ेगी, रिन्यूएबल रिसोर्सेज से पावर जनरेशन का काम चालू करना पड़ेगा, राइट। अब आज के दिन जो भी बिजनेसेस वाले, जो भी बिजनेसेस होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपने घर से तो पैसा देते नहीं है, वो हमेशा कोई भी नया काम करते हैं तो वो लोन पे पैसे उठाते हैं। और रिन्यूएबल रिसोर्सेज के लिए जो लोन देने वाली जो कंपनी है वो कौन सी है आज के दिन गवर्नमेंट बेस्ड एजेंसी, वो है IREDA। सो डेफिनेटली IREDA को इसके अंदर में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी नज़र आती है लोगों को कि IREDA अगर इतना बड़ा लोन लेगा तो एक बहुत बड़ा चंक जो लोन पे लेगा वो IREDA से जाएगा अडानी ग्रुप को, क्योंकि हम लोग you know people कि गवर्नमेंट सेंटर में बीजेपी है, दैट्स ऑल, वो आपका लिंक आप अपने आप सेट कर सकते हैं, राइट। तो उसके हिसाब से IREDA को सबसे बड़ा फायदा होने वाला है इस पर्टिकुलर न्यूज़ से। तो IREDA के जो शेयर्स हैं वो पागलों की तरह उसके बाद में भागे जा रहे हैं। तो अब मेरा सवाल ये है कि हाँ, IREDA को एक बहुत बड़ा फायदा हो सकता है इससे, बिल्कुल सही सी बात है। अगले दस साल में ये जो है अडानी इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने की बोल रहे हैं, लोन लेने मतलब इस पैसा खर्च करने की बात बोल रहे हैं, तो इसका बड़ा चंक IREDA को मिल सकता है डेफिनेटली। तो उनका जो लोन बुक साइज होगा वो काफ़ी हद तक बढ़ेगा, बिल्कुल अच्छी बात है। बट ये ज़रूरी नहीं है ना, क्योंकि और भी गवर्नमेंट एजेंसी कंपनियां हैं जैसे पीएफसी हो गई, आरईसी हो गई, इनको भी तो मिल सकता है। क्योंकि IREDA के ऊपर तो ये कॉम्प्लिकेट मतलब ये है कि रेस्ट्रिक्शन है कि वो रिन्यूएबल रिसोर्सेज वाले जो चीज़ें हैं उन्हीं को लोन दे सकते हैं। बट जो पीएफसी हो गई, आरईसी हो गई, उनके ऊपर तो रेस्ट्रिक्शन है भी नहीं है, ये तो किसी को भी लोन दे सकते हैं, पावर जनरेशन वाली कंपनीज को लोन दे सकते हैं, राइट। तो ओवरऑल जो है पूरा का पूरा जो बेनिफिट है वो IREDA को ही मिलेगा, ये गलत बात है, बट काफ़ी हद तक मिलेगा, ये अच्छी बात है और ये पॉजिटिव न्यूज़ है। सो इसके मार्ग अगर देखा जाए तो आने वाले टाइम में IREDA को अभी और फ़ायदा हो सकता है आने वाले टाइम में, बट आज के हिसाब से जिस हिसाब से IREDA कमाई कर रहा है उस हिसाब से बहुत ऊपर चल रहा है। बट ये जो पॉजिटिव न्यूज़ क्रिएट करता है, ये पर्टिकुलर ये जो न्यूज़ है, पॉजिटिव इमेज जो क्रिएट करता है IREDA के बारे में, वो बहुत ही पॉजिटिव है, जिस वजह से मार्केट उसको भगाया जा रहा है, भगाया जा रहा है और वो भागे जा रहा है। अब वो कहीं जाके रुके उसके बाद में हम इन्वेस्ट करने के बारे में, नया इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचें। बाकी अभी फ़िलहाल के लिए उसको होल्ड रख सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो बुकिंग भी कर सकते हैं, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि आज के हिसाब से वो बहुत कुछ बहुत ज़्यादा भाग चुका है, राइट। अब आपको इस चीज़ की न्यूज़ में बहुत ही ज़्यादा अगर पॉजिटिविटी नज़र आती है तो आप इन्वेस्टेड रह सकते हैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से। अगर आपको नहीं आती है फिर आपको जो लगता है, जिस हिसाब से लगता है आप उस हिसाब से काम कर सकते हैं। So that's all from our side, and आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, उसके ऊपर हम लोग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डालते रहते हैं, link is in the description.